धीरे से स्टेयरिंग को लेफ्ट की ओर लेके आऊँगा और मैं थर्ड लेन के अंदर आ जाऊँगा। So welcome to the channel guys. हम क्या है ड्राइविंग दोस्तों सीख तो जाते हैं, लेकिन उस ड्राइविंग सीखने के बाद हम कैसी ड्राइविंग करते हैं, हमारी हैबिट कैसी है और ड्राइविंग की जो टेक्निक्स होती है, क्या टेक्निक्स हम फॉलो करते हैं, वही सारी चीज़ें डिसाइड करती है कि आप कैसे ड्राइवर हो, एक सेफ ड्राइवर हो या फिर एक रश टाइप के कुछ ड्राइवर हो। जैसा कि दोस्तों लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि मेरे साइड से एक बंदा मेरे को ओवरटेक किस तरह से करके गया था, अपनी लेन कैसे चेंज करी, वैसे हमको लेन चेंज नहीं करना है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Lane Change करने का सही तरीका क्या होता है। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, लेन चेंज करना बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इंडिया में जितने भी एक्सीडेंट होते हैं उसमें से 30% एक्सीडेंट जो होते हैं वो लेन चेंज करते टाइम पर ही होते हैं, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो फिर सही टेक्निक यूज़ नहीं करते हैं, वो गलत टाइमिंग पे लेन चेंज करते हैं या गलत स्पीड में चेंज करते हैं या फिर गलत टेक्निक यूज़ करके वो लेन चेंज करते हैं, जिसकी वजह से उनका ज़्यादा करके एक्सीडेंट हो जाता है। तो आज मैं एक सेफ तरीका बताने वाला हूँ, एक सेफ टेक्निक बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपको लेन चेंज करनी चाहिए। आप चाहे सिटी रोड पे हो या हाईवेज पे हो या फिर आउटर रिंग रोड किसी भी रोड पे हो, नेशनल हाईवे पे हो, जो तरीका मैं आज बताने वाला हूँ उसी तरीके को आपको फॉलो करना है लेन चेंज करते टाइम, तो आप एक सेफ लेन चेंज कर पाओगे, अ, मतलब सेफ ड्राइविंग जोन में रहोगे और लेन चेंज करने में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो लंबा ना करते हैं, हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि कैसे हमको लेन चेंज करना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले स्टेप होती है आपको अपना इंडिकेटर देना है, किस, किसी भी लेन में जाना है, जैसे फर्स्ट लेन में जाना है जो राइट साइड में होती है तो आपको राइट साइड का इंडिकेटर ऑन करना है, और जैसे लेफ्ट साइड की आपको थर्ड लेन में जाना है, सेकेंड लेन में हो तो थर्ड लेन में जाना है तो आपको लेफ्ट साइड का इंडिकेटर देना पड़ेगा। इंडिकेटर देने के बाद मतलब पहली स्टेप हो गई, इंडिकेटर दे दिया। दूसरी स्टेप में आपको IRVM चेक करना है। दोस्तों IRVM में ऐसे चेक करना है कि आपके पीछे कोई गाड़ी तो नहीं है, चाहे वो डिस्टेंस पे हो या पास में हो। अगर जैसे यहाँ पे कोई गाड़ी नहीं है, उसके बाद आपको वेरीफाई करना है कि आपके लेफ्ट साइड के पीछे वाले हिस्से में जो गाड़ी का करीबी हिस्सा है उसमें उसके पास में कोई गाड़ी तो नहीं है। उसको चेक करने के लिए अपना ORVM चेक करें। ORVM कैसे सेट करना है मैंने वीडियो बना चुका हूँ, आई बटन में लिंक आ रहा होगा, आप जा कर के देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी उसकी मैं लिंक दे दूंगा। उसके बाद दोस्तों चौथी स्टेप होती है, जब भी जैसे आपने वेरीफाई कर लिया कि आपके पीछे साइड में लेफ्ट में या फिर राइट में कोई नहीं है, आपके बाद फिर उसके बाद आपकी चौथी स्टेप होती है आपको स्टीयरिंग को धीरे धीरे लेफ्ट की ओर मूव करना है ताकि आपकी गाड़ी की डायरेक्शन है वो थोड़ी सी लेफ्ट लेन की ओर आए। धीरे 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 आपकी गाड़ी लेफ्ट लेन में आ जाएगी और एक सेफ तरीके से आप लेन चेंज कर पाओगे। और यही तरीका है दोस्तों, इसके अलावा और कोई सेफ तरीका नहीं है लेन चेंज करने का। सो, दोस्तों आप ये देख सकते हो मैं अभी सेकेंड लेन में चल रहा हूँ, थ्री लेन सिक्स लेन रोड है, थ्री उधर है, थ्री इस साइड है अप, अपनी साइड। तो ये वाली जो होती है फर्स्ट लेन होती है, सेकेंड लेन होती है, थर्ड लेन होती है अपने साइड में। अब जैसे कि मेरे को थर्ड रो में जाना है तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अब मैं अपना इंडिकेटर दूंगा थर्ड रो में जाने के लिए, मतलब लेफ्ट साइड में जाने के लिए। अब लेफ्ट साइड में जाने के लिए मैंने इंडिकेटर दे दिया है। उसके बाद मैं IRVM में देखूंगा कोई पीछे से गाड़ी तो गाड़ी तो नहीं है पास में।
उसके बाद मैं ORVM में देखूंगा कि उस साइड कोई गाड़ी तो नहीं है। अगर उस साइड गाड़ी होगी तो मैं उसको निकल जाने दूंगा और उसके बाद जैसे गाड़ी निकल गया, जैसे बाइक वाले निकल गया, पीछे गाड़ी कोई सी नहीं है, तो मैं धीरे से स्टेयरिंग को लेफ्ट की ओर लेके आऊँगा और मैं थर्ड लेन के अंदर आ जाऊँगा। सिंपल सा लॉजिक है, बस इसको आपको फॉलो करना है। ये सबसे सही तरीका है, आप सिटी में हो या फिर हाईवेज पर हो, यही तरीका आपको Lane Change करने के लिए फॉलो करना है। इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है सही वाला जो इस Lane Change करने का। सो आई होप दोस्तों आपने वीडियो देखी होगी, आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से मैंने रोड पे चलते हुए अपने Lane Change करी। मैं सेकंड लेन में से थर्ड लेन में आया। सिंपल सा लॉजिक है दोस्तों, चार स्टेप मैंने आपको बताई है Lane Change करने की। सो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर इस वीडियो को लेकर के कोई भी कमेंट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे सकते हो, सजेशन हो तो वो भी दे सकते हो। और इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके और एक, और आप एक सेफ ड्राइवर बन सकें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and good bye.